नमस्कार दोस्तों, मैं कृष्ण Gardening Care channel में आपका स्वागत करता हूँ। आज की इस वीडियो में मैं आपको मेरा अनार का पौधा दिखा रहा हूँ। कई ऐसे पौधे होते हैं जिनको बीज से आसानी से लगाया जा सकता है। अनार भी एक ऐसा ही पौधा होता है जिसके बीज आसानी से उग आते हैं। यह पौधा लगभग एक साल का हो गया है। इस पौधे को मैंने बीज से ही लगाया है। अनार के बीज 20 से 25 दिनों में उग जाते हैं। पहले मैंने एक गमले में जिसमें मनी प्लांट लगा हुआ था, उसी में ही अनार के कुछ बीज डाल दिए थे। उसके बीजों को मिट्टी में आधा इंच गहराई तक दबा दिया था। इससे अधिक गहराई में बीजों को मिट्टी में नहीं दबाना चाहिए। जब छोटे पौधे का साइज़ लगभग छः इंच का हो गया, तब मैंने इसको गमले से निकालकर ज़मीन में लगा दिया। ज़मीन में लगाए हुए पौधे की ग्रोथ अच्छी होती है, क्योंकि पौधे की जड़ों को जितना अधिक ज़मीन में बिना रुकावट के बढ़ने का मौका मिलेगा, उतनी ही अधिक ग्रोथ पौधे के ऊपरी भाग की होती रहेगी। नर्सरी में अनार का पौधा 100 से डेढ़ सौ रुपये में मिलता है। घर पर इसके बीजों से कई पौधे आसानी से उगा सकते हैं। पहले इस पौधे के नीचे से बहुत सारी नई नई स्टेम्स निकल आई थी। मैंने उन सबको काट दिया। यदि ऐसा नहीं करता तो यह पौधा अधिक घना बन जाता, इसकी हाइट अधिक नहीं बढ़ती। अब मैंने इसकी दो ही मेन स्टेम्स छोड़ी हैं। ऐसा करने से आप देख पा रहे होंगे कि इसकी हाइट लगभग तीन फीट तक बढ़ गई है। मेन दो ब्रांचेज के अलावा नीचे से एक फीट तक जो भी नई ब्रांचेज निकलेंगी, मैं उनको हटाता जाऊंगा। ऐसा करने से यह घना कम बनेगा, ऊपर की ओर ग्रोथ ज़्यादा होगी, हाइट बढ़ती जाएगी। अनार का पौधा 10 से 15 फीट तक बढ़ जाता है। यदि इस प्रकार केयर की जाए तो यह पौधा फल भी देगा और साथ-साथ छाँव भी देगा। एक साल में ही अनार में फल बनाने की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। शुरू में ही फल प्राप्त करने के चक्कर में लोग इसकी कटिंग नहीं करते हैं, जिसके कारण यह झाड़ीनुमा बन जाता है। यदि अच्छी प्रकार से इसकी कटिंग की जाए तो इसको एक बड़े पेड़ का रूप दिया जा सकता है।
जितना बड़ा पेड़ यह बनेगा, बाद में उतने ही अधिक अनार भी लगेंगे। अनार के पौधे को गमले में नहीं लगाना चाहिए। जहाँ तक संभव हो सके फलदार पौधों को आप ज़मीन में ही लगाएँ। गमले में लग तो जाते हैं, मगर इनकी फ्रूटिंग बहुत ही कम होती है। बार बार रिपोर्टिंग करने पर पौधा सूख भी सकता है। अनार के पौधों में कई प्रकार के कीटों का प्रकोप हो जाता है, जिसके कारण इसकी ग्रोथ रुक जाती है, इसके पत्ते मुड़ जाते हैं। यदि फूल लगे हुए हैं तो भी कीटों को के द्वारा ये ख़राब भी हो जाते हैं और बिना पके ही गिर जाते हैं। इससे बचाने के लिए किसी अच्छे इंसेक्टिसाइड या फंजीसाइड का यूज़ करना चाहिए। आप साफ फंजीसाइड का यूज़ कर सकते हैं। अच्छी पोरस रेतीली मिट्टी में इसकी ग्रोथ अच्छी होती है। अधिक चिकनी काली मिट्टी में इसकी जड़ें अच्छी प्रकार से नहीं बढ़ती हैं। वैसे तो इसको कटिंग से भी लगाया जा सकता है, मगर ज़्यादातर इसको बीजों से ही लगाते हैं। अनार का यह पौधा घर में ज़रूर लगाना चाहिए। एक फुट लंबी और एक फुट चौड़ी वर्गाकार जगह में भी आप 10 फीट हाइट के अनार को लगा सकते हैं। इस पौधे को अधिक पानी की आवश्यकता होती है। जितना अधिक इसमें पानी देंगे उतनी ही ग्रोथ इसमें अच्छी होगी। ज़मीन में लगाया हुआ है तो अधिक पानी से अनार का पौधा सूखता नहीं है। यदि गमले में लगाया हुआ है तो इसको उचित पानी दें। गमले की मिट्टी को वेल ड्रेन्ड रखें। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबा लें ताकि आगे आने वाली मेरी सभी नई वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको समय से मिलता रहे। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.